Hi guys, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो आपकी अनुराधा, बहुत सारा प्यार दीजिए प्लीज़। तो गाइस आज का ब्लॉग की शुरुआत हो रही है साढ़े नौ बजे, क्योंकि आज जो है वो नाश्ता वगैरह हमारा जल्दी हो गया था, क्योंकि पापा को छुट्टी नहीं थी। संडे वाले दिन छुट्टी रहती है एक दिन सिर्फ, तो उस दिन आराम से <laughs> खाते हैं पीते हैं मस्त। तो आज का ब्लॉग थोड़ा लेट ही स्टार्ट किया मैंने। और गाइस आज का ब्लॉग सफाई के ऊपर रहेगा। तो देखिए मैं कौन कौन से सफाई करती हूँ, कैसे कैसे सफाई करती हूँ। तो आ, मुझे और देखिए मेरा ब्लॉग आज का देख सकते हैं। मेरा बेडरूम कितना गंदा हो गया है और इधर मैट भी शायद मैट के ऊपर भी बहुत सारा कबाड़ा कबाड़ा हो गया है। तो गाइस सबसे पहले करते हैं हम रूम की सफाई। तो देखिए मेरा आज का ब्लॉग। तो गाइस सबसे पहले मैं कर रही हूँ अपने रूम की सफाई। तो सबसे पहले दिखाना चाहूँगी हिमाचली कैप बहुत अच्छी है और इसमें जो है रेड और पिंक कलर के फूल है। तो ये बहुत ही लगाई जाती है जब शादी वगैरह होती है तब लगाई जाती है हिमाचल में। तो मैंने कपड़े फोल्ड कर रही हूँ इधर भी। और अभी क्या है कि ये एक ही ड्रेस था मेरा, गर्म ड्रेस था, मैंने जो है कल रखा हुआ था ये, तो मुझे टाइम ही नहीं लगा। अंशु बहुत शैतान है, अंशु के साथ टाइम ही नहीं लगता है। कभी कभी मम्मी चले जाते हैं खेतों में तो फिर नहीं लगता है मुझे टाइम, तो फिर मैंने उसको फोल्ड कर दिया। और अभी हमारा जो है वो ब्लैंकेट फोल्ड हो रहा है। <laughs> ब्लैंकेट फोल्ड करने के बाद मैं दूसरा ब्लैंकेट करूँगी, क्योंकि मैं अभी जो है रजाई लेना छोड़ दिया है मैंने, क्योंकि अभी ठंड थोड़ा कम हो गई है। अभी अच्छी खासी धूप पड़ रही है, सुबह से धूप लग जाती है। अभी जल्दी ऐसा लगता है जल्दी ही सुबह हो जाती है, क्योंकि ठंड के टाइम में बहुत लेट धूप लगता है, कम से कम ग्यारह बजे धूप लगती है मेरे मायके में। तो सोच सकते हैं कितना ठंड होती होगी नवंबर दिसंबर में, क्योंकि उधर इधर बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ता है। और आजकल जो है वो बर्फ़ थोड़ा कम हो गया है और धूप अच्छी खासी गिर रही है। तो ये अंशु की मौसी लेके आए थे अंशु के लिए फ्रॉक जो है, मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है उसको, तो उसको ट्राई करूँगी बाद में। देख रही थी बड़ी है ये भी फ्रॉक जो है। तो अंशु की आवाज़ सुनाई दी दे रही होगी, अंशु जो है मम्मी के पास है बाहर, तो उसका चलता ही रहता है कुछ ना कुछ। तो मैंने सोचा अभी ये जो है बेड कैसे चादर जो ऊपर से फोल्ड करने के लिए अंशु ने किया था ये सब बेडशीट का फोल्ड कबाड़ा। तो गाइज अभी रूम तो साफ़ हो गया, तो अभी चलते हैं हम बाहर।
तो आज करने वाली हूँ मैं इन कपड़ों की फोल्डिंग। ये देख सकते हैं, ये मेरी अंशु <laughs> मम्मी जी है साथ में। अंशु देख सकते हैं कैसे कर रही है। अंशु, ए अंशु हाय कर दो। बहुत नटखट है अंशु। तो अभी जो है ये देख सकते हैं, हाय भगवान इतना ज़्यादा कपड़ा हो गया है क्योंकि ये धोए हुए थे। आज तो अच्छी खासी धूप लगी हुई है, लेकिन कभी-कभी मौसम जो है ख़राब हो जाता है हिमाचल का। तो आज तो अच्छी खासी धूप लगी है। तो देखिए Balcony की कर रही हूँ मैं आज सफाई। एक काम हुआ नहीं कि दूसरा काम पल्ले पड़ गया मेरे, क्योंकि ये कपड़े जो है बहुत दिन से धोए हुए थे, मतलब कम से कम दो दिन हो गए थे और फोल्ड करने का टाइम ही नहीं लगा, क्योंकि गांव में इधर शादी भी लगी हुई थी। तो कल जो है शादी में गए हुए थे मम्मी वगैरह, मैं नहीं गई थी क्योंकि गई होती तो मैं ज़रूर vlog बनाती और आपके साथ ज़रूर शेयर करती। <laughs> और ये अंशु की दादी माँ ने लिया हुआ है अंशु को फ्रॉक जो है दिवाली के टाइम में। दिवाली के टाइम में हम बेंगलोर में ही थे, तो अंशु की दादी माँ आए थे उधर हमसे मिलने के लिए, तो बोल रहे थे अंशु के लिए मैंने फ़्रॉक लिया हुआ था, बहुत अच्छी फ़्रॉक है ये, मैंने दो बार पहनाया हुआ है उसको। और कपड़े देख सकते हैं कितने ज़्यादा है, बाप रे। और मैट रख दिया सबसे पहले मैंने नीचे, क्योंकि उसको अंशु के लिए मालिश वगैरह करते हैं तब बिछाती हूँ मैं उसको। और फिर वो ऑयल वगैरह लगा होता है तो उसको झाड़ झूड़ के अच्छे से मिट्टी लगती है नीचे से, तो उसको झाड़ के मैंने रख दिया नीचे, क्योंकि उसके ऊपर मैं कपड़े रखने वाली हूँ। तो सबसे पहले करने वाली हूँ मैं अपना गर्म ड्रेस फोल्ड जो है, और अभी जो है वो कमीज़ कर दी फोल्ड, और अभी सलवार कर रही हूँ, क्योंकि ये पटियाला सलवार देख, देख सकते हैं हिमाचल में ऐसे सिलते हैं। मुझे तो नहीं आती सिलने के लिए, लेकिन मेरी चाची माँ है वो बहुत अच्छे ड्रेस सिलते हैं, तो उनसे सिलवाया हुआ है ये सूट। और बहुत अच्छा ड्रेस है ये, गर्म ड्रेस है, क्योंकि इसके ऊपर स्वेटर पहनना मतलब नहीं पहन सकते, इतनी गर, गर्मी, नॉर्मल सी गर्मी और ठंड होती है तो स्वेटर नहीं पहनती मैं इसके साथ, क्योंकि गर्म ड्रेस है ये। और ये वाला मेरा, मुझे मेरे हस्बैंड ने दिया हुआ था गिफ्ट जो है, ये वाला ड्रेस जो मैं फोल्ड कर रही हूँ, और गोल्डन कलर का फीका फीका थोड़ा सा, ये बैंगलोर में लिया हुआ था मेरे हस्बैंड ने, बहुत अच्छा था, ब्लैक ब्लैक है इसमें जो है बॉर्डर है। और ये वाला भी बेंगलोर में लिया हुआ है मैंने। <laughs> मेरे कपड़े ही ज़्यादा होंगे और मम्मी के और अंशु के कम होंगे, क्योंकि मैं इकट्ठा ही कपड़े धोती हूँ सब एक दिन में, क्योंकि पीछे जैसे बहुत ज़्यादा बारिश हुई, पाँच दिन बारिश लगातार बारिश रही, तो मैंने ब्लॉग शूट किया हुआ था कि घर के पास ही झरना बन गया था, इतनी बारिश हुई बहुत ज़ोर से, डर लगने लग पड़ा। और फिर अभी बंद हो गई थी वो पाँच दिन के बाद, तो मैंने एकदम इकट्ठा कपड़े खोले, सब इकट्ठा किए और मशीन में धोने के लिए लगे, क्योंकि हाथ से नहीं धोए गए थे, क्योंकि बहुत सारे कपड़े थे। और अंशु के कपड़े कभी-कभी मैं हाथ से भी धो लेती हूँ, क्योंकि टाइम होता है, मम्मी होते हैं घर में तो अंशु को देख लेते हैं। तो अभी भी देख रहे होंगे अंशु कितना शैतान है, कितना परेशान कर रही है मम्मी को। उसको लग रहा है कि अभी मुझे चलना, बस मुझे चलना है मम्मा, चलना है।
तो <laughs> चिल्ला भी रही अंशु अंशु बहुत शैतान हो गई है अभी बहुत ज़्यादा। तो मम्मी को परेशान कर रही थी बहुत ज़्यादा और चिल्ला रही थी। तो उसको लग रहा था मम्मा के पास आना है मुझे, मम्मा के पास आना है मुझे। तो अभी मैं कर रही हूँ मम्मा का ड्रेस फोल्ड जो है। मम्मा बहुत अच्छा ड्रेस है ये भी मम्मा का, कॉटन का ड्रेस है ये भी। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं कॉटन के जो ड्रेस रहते हैं, बहुत सिंपली रहते हैं, गर्मी के लिए बहुत अच्छे लगते हैं कॉटन ड्रेस जो है। ये जो पहना हुआ है ये तो मैंने ऑनलाइन लिया हुआ था मीशो से, बहुत अच्छा ड्रेस निकला ये भी। और इसका दुपट्टा अभी फोल्ड कर रही हूँ मैं, क्योंकि इधर पंजाबी ड्रेस चलते हैं ज़्यादातर, तो साड़ी कोई नहीं पहनता है मतलब मायके में, और मेरे ससुराल में तो साड़ियाँ पहनते हैं सबसे ज़्यादा, तो उधर साड़ियाँ ही फोल्ड करने के लिए रहती है और ब्लाउज़ रहते हैं फोल्ड करने के लिए। और इधर जो है वो ड्रेस रहता है, पंजाबी ड्रेस ही बोल सकते हैं हम, पंजाबी ड्रेस भी चलता है इधर, फुल पटियाला ड्रेस चलता है। ये वाला सलवार जो है पिंक कलर की, फुल पटियाला है, मुझे बहुत पसंद है पटियाला सलवार जो है, बहुत अच्छा लगता है पंजाबी ड्रेस से। और ये बहुत अच्छा दुपट्टा है, मम्मी का <laughs> दुपट्टा है, मेरा नहीं है। मैं चॉइस करने के लिए गई थी एक बार, लेकिन मुझे ना हैवी दुपट्टे मतलब शादियों में ही अच्छे लगते हैं, ऐसे डेली यूज़ के लिए नहीं अच्छे लगते। तो मम्मी बोल रहे थे तू ले ले, नहीं तो मैं ले लेती हूँ। इसका मुझे कमीज़ बहुत अच्छी लगती है, देख सकते हैं कितना अच्छी है, प्रिंटेड गला है और गोल्डन कलर के इसमें बहुत अच्छी शाइनिंग है। ऐसे अभी नहीं चमक रही है, लेकिन जब धूप गिरती है इसके ऊपर, लाइट वगैरह गिरती है तब चमकती है। तो कहा है थक गई मैं <laughs> इतने सारे कपड़े फोल्ड कर करके, क्योंकि इकट्ठा ही है सब कपड़े फोल्ड करने के लिए, और अंशु का ब्लैंकेट भी अभी फोल्ड करने के लिए। तो ये डेली यूज़ के कपड़े हैं कुछ एक जो है, और अंशु के कपड़ों की बारी तो अभी आई नहीं, अभी मेरे स्वेटर आ गया बीच में और स्वेटर को भी फोल्ड कर रही हूँ क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है, तो मैं कभी कभी जो स्वेटर पहन लेती हूँ। और अंशु को लग रहा है कि मम्मा मैं मुझे ले लो, <laughs> कम कम कर रही है मुझे। ये आ गया अंशु की स्वेटर जो है, हुड बोलते बोल सकते हैं हम इसको। और लोअर जो एक गर्म लोअर है, और अभी आ गया मम्मा का दुपट्टा। हाय हिमाचल में ऐसे रहती है दुल्हन, <laughs> नई नवेली दुल्हन <laughs> देख सकते हैं <laughs> कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये भी फोल्ड कर रही हूँ। ये जो है पिंक सूट का है, बहुत अच्छा मैचिंग है इस सूट का भी। तो ये सब धोए हुए थे। और आगे अभी अंशु की बनियान छोटी सी और छोटे छोटे लोअर। अंशु के कपड़े ज़्यादा नहीं है क्योंकि मैं पहले उसके कपड़े फोल्ड कर चुकी हूँ, क्योंकि उसके कपड़े मेरे से भी ज़्यादा होते हैं। इतने सा बेबी है और इतने ज़्यादा कपड़े रहते हैं उसके, क्योंकि वो बार बार जो है वो कभी गीले कर देती है, पानी गिराती है, कभी सुसु वगैरह कर लेती है। अभी तो मैं डायपर नहीं लगाती हूँ उसको दिन में, रात के लिए डायपर लगाती हूँ। तो आगे अंशु का ब्लैंकेट, अंशु के लिए एक अलग सा ब्लैंकेट रख दिया है मम्मी ने पहले ही <laughs> निकाल के, क्योंकि अंशु बाहर भी सो जाती है कभी कभी। तो ये जो है उसको नीचे बिछाती हूँ मैं, बेडशीट कभी कभी जो है गिल्ली कर देती है, वो पानी वगैरह गिरा देती है, जैसे पानी का गिलास वगैरह होता है तो। तो फिर मैंने उसको सुखाने के लिए लगा दिया क्योंकि धूप अच्छी से गिरी हुई है।
तो अभी कर लेते हैं हम बेड की सफाई, कपड़ों के फोल्ड तो हो गया। और नीचे से हाँ मेरे चाची जी हैं, वो आवाज़ें लगा रहे थे कि आ जा इधर, क्योंकि अभी तो मेरी सफाई चल रही है। तो मैंने बोला कि बाद में आऊँगी मैं। तो अंशु के शूज़ भी रख दिए मैंने साइड में, बहुत अच्छे शूज़ है, अभी पहन के चल पड़ती है ये। तो हो गया मेरा फोल्डिंग कपड़े का। आज तो थक गए काम कर कर के इतने सारे कपड़े फोल्ड करने के लिए। और मैट भी रख दिया मैंने झाड़ झूड़ के अच्छे से, और अंशु का ब्लैंकेट भी रख दिया। तो अभी लगाऊंगी मैं झाड़ू। तो ये देख सकते हैं अभी लेके आ गई मैं झाड़ू, क्योंकि नीचे बहुत ज़्यादा मिट्टी मिट्टी हो गई थी और मम्मी बोल रहे थे अच्छे से सफाई कर ले, <laughs> झाड़ू वगैरह अच्छे से लगा ले, क्योंकि अंशु कभी कभी जो है रेंगती है ऐसे नीचे तो वो मुंह में डाल देती, कुछ भी आया उसके हाथ में तो मुंह में फटक से डालेगी, हमें नहीं पूछेगी, हमें नहीं दिखाएगी कि मैं क्या डाल रही हूँ। मिट्टी हो चाहे कुछ भी हो, उसका सूज हो, तेल की बोतल हो, कुछ भी आया उसके हाथ में, बहुत शैतान है। तो मैंने दूध रखा हुआ था किचन में और याद नहीं रहा था, और मम्मी को बोला, मैंने कहा दूध रखा है, तो इसलिए मम्मी चले गए किचन में और अंशु मुझे देख रही है मम्मी क्या क्या कर रही है। तो फाइनली मेरा काम ये हो ही गया।
तो गाइस फाइनली जो है वो गैलरी साफ हो गया हमारा। थक गई काम कर कर के आज तो। आज थोड़ा गर्मी भी लग रही है, काम ज़्यादा हो गया, साढ़े नौ बजे हुए हैं तो धूप खिलखिलाती लगी लगी है बाहर, तो ऐसा लग नहीं रहा है साढ़े नौ बजे, ऐसा लग रहा है कि दोपहर के तीन बज गए हैं। और ये देख सकते हैं गाइस मैंने कितने सारे कपड़े फोल्ड किए हैं, ये देख सकते हैं। ये वाला मैट जो है वो नीचे बिछाया था अंशु के लिए, मालिश वगैरह करती हूँ मैं तब बिछाया हुआ था ये नीचे। तो इसको भी अच्छे से फोल्ड कर दिया, उसको अच्छे से झाड़ वगैरह लिया, इसमें धूल बैठ गई थी, नीचे बिछाया हुआ था ये। तो अंशु एक तो बहुत शैतान है और ब्लैंकेट भी अंशु को कभी-कभी जो है वो बाहर सो जाती है, वो तो बाहर उसको ढक लेती हूँ कभी-कभी, दोपहर को सो जाती है, कभी-कभी शाम के टाइम भी सो जाती है। तो <laughs> उसको मेरी हालत ख़राब हो गई है। हाय पसीना तो आ ही गया, लेकिन दिख नहीं रहा होगा, इतना पसीना आ गया मुझे, ऐसे गर्मी लग रही है अभी बहुत ज़्यादा। सुबह सुबह ठंड लग रही थी और अभी गर्मी लग रही है सब काम करके। तो ये देख सकते हैं ये वाला फोल्ड कर दिया मैंने ब्लैंकेट वगैरह। और कपड़े इतने धोए हुए थे कि फोल्ड करने पड़े क्योंकि अच्छे नहीं दिखते हैं। कल मुझे टाइम नहीं लगा क्योंकि अंशु को अकेले देखना पड़ा, मम्मी जो है वो खेतों में गए हुए थे तो अकेले ही उसको संभालना पड़ा, तो उसके साथ काम करना बहुत महाभारत है। तो गाइस मैंने अपने मम्मी के कपड़े फोल्ड कर दिए, ये अपने वाले कपड़े की फोल्डर, ये छोटे चुटकी के कपड़े की फोल्डर। तो गाइस मैं अभी गमला भी साफ़ किया साथ में ही। तो गमले में देख सकते हैं कैसे कैसे फूल लगाए हुए हैं, कुछ फूल जो है सूख गए हैं। तो ये गाइस ये देख सकते हैं ये वाला फूल जो है सूख गया है, ये वाला फूल जो है, और ये वाले ये वाला फूल जो है वो लग जाता है। तो ये इसको कम से कम एक महीना हो गया है और इसको भी एक महीना हुआ है। तो इसमें पानी दिया हुआ था मैंने, तो गिल्ला है मिट्टी जो है।
और फालतू के जो भी इसमें छोटे छोटे पेड़ आते हैं वो निकाल दिए हैं मैंने, कुछ एक रह गए हैं और इसका बाहर का रह गया है थोड़ा सा। और गाइस ये है और ये वाला है, ये देख सकते हैं, इसमें तो पूरा निकाल दिया है मैंने साइड साइड का जो भी फालतू जो पेड़ आते हैं। तो देख सकते हैं कितना क्यूट सा फूल लगा हुआ है इसमें, बहुत अच्छा फूल लगा हुआ है, बैंगनी कलर का है, बहुत ही नरम नरम है, बहुत अच्छा है, कलर नहीं लगता है इसका। ये देख सकते हैं कितना अच्छा है, मम्मी लेके आए हुए थे इसको। और एक ये वाला फूल है गाइस, तो ये वाले इसमें भी मैंने अलग अलग लगाए हुए हैं, लेकिन ये सूख गया है। इसमें थोड़ा सा आ रही है पत्ती, ऐसा बोल रहे हैं मम्मी की इसकी पत्ती आ रही है ग्रीन वाली जो है इधर। तो कुछ एक घास जो है रह गया है, ये देख सकते हैं फालतू का घास है ये जो है वो होने नहीं देते। तो गाइस अंशु और मम्मा क्या खा रहे हैं देखिए <laughs> मुझे नहीं दिया, इतना काम करने के बाद भी देख सकते हैं। तो अंशु और मम्मी खा रहे हैं केला, अंशु को खिला रहे हैं मम्मी, मम्मी खुद नहीं खा रहे हैं। ये देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट लगता है उसको केला, बहुत खाती है वो केला। अच्छा लगता है ना मम्मा? अच्छा लगता है ना? ऐसे से चबाती है <laughs> उसको अभी चार ही दांत आए हुए हैं, अभी दांत नहीं आए हुए उसको पूरे। हाय कैसे खा रही है मम्मा, उसको थोड़ा थोड़ा करके खिला रहे हैं। क्या खा रहे हो बाबू आप, क्या खा रहे हो? टेस्टी है ना मम्मा? वो मतलब बाकी फ्रूट के लिए नाराज़ ही रहती है। एक केला है उसको बहुत अच्छा लगता है, पहले से ही जब वो सिक्स मंथ की हुई थी तब मैंने उसको प्यूरी बना के खिलाई हुई थी केले की, तो उसने खाई थी। लेकिन मैंने एप्पल प्यूरी भी बनाई थी, वो नहीं खाई हुई थी। अंशु इतना शरारती है, नहीं खाई, वो थूक दिया उसने। लेकिन केला अच्छा लगता है उसको, तो उसको मम्मा केला खिलाते हैं। जब सर्दी होती है तब नहीं खिलाते, थोड़ा कम कर देते हैं, नहीं तो ऐसे खिलाते हैं केला जो है। खेल भी रही है, उसको दिया हुआ है कि ये खिला रहे हैं तुझे। <laughs> अंशी हाय कर दो, हाय हाय कर दो। <laughs> उसको लग रहा है बस मुझे खिलाते रहो, हाय हुए कुछ नहीं करनी है। गाइस आज का ब्लॉग इधर ही खत्म करती हूँ मैं, तो मिलती हूँ नए ब्लॉग नई शुरुआत के साथ। तो प्लीज़ गाइस बहुत सारा प्यार दीजिए और आपको पहाड़ी ब्लॉग आते रहेंगे, क्योंकि अभी मैं मायके में हूँ तो ये भी पूछते हैं दीदी आप मायके में इतने कब तक हो। गाइस अभी मैं बता नहीं सकती हूँ कब तक हूँ, क्योंकि अभी मुझे खुद ही मालूम नहीं है मैं कब तक रहूँगी इधर। तो जब जाऊँगी तब आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि मैं अभी ससुराल जा रही हूँ, तो अभी तो मायके में ही हूँ गाइस। तो ऐसा मन कर रहा है अभी सो जाऊँ। <laughs> तो ये देख सकते हैं। तो बाय बाय।